Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे ही होंगे। अभी टाइम हो रहा है दोपहर का, अभी बज रहे हैं एक। यहाँ पर मैं लेकर बैठ गई हूँ भाजी। कल जो है ना ये वेजिटेबल्स लेकर आए थे शाम को, तो सारी वेजिटेबल्स को अभी मैंने फ्रिज में लगाया है। कल नहीं रखा था, मैंने छोड़ दिया था, अभी वॉश किया है और सबको सेट करके आई हूँ। थोड़ा सा फ्रिज को भी क्लीन किया है, तो मैं ये भी लेकर बैठ गई हूँ, क्योंकि जब फ्री होते हैं ना तभी ये भाजी वगैरह तोड़ने में अच्छा लगता है। और जब हम खाना बनाते हैं तब इतना टाइम नहीं होता है कि हम ये तोड़ें काटें और उसके बाद फिर बनाएं। तो ये मैं जो है ना तोड़ के रख दूँगी और सोच रही हूँ कि आज ना डिनर में मैं यही बना लूँगी, क्योंकि भाजी जो है ना फ्रेश ही अच्छी लगती है, ज़्यादा टाइम रखी हुई ठीक नहीं लगती है। तो बस यहाँ पर मैं वही तोड़ रही हूँ और वेट भी कर रही थी, मेरी भांजी वगैरह को आना था, एक बजे की बोल रही थी कि एक बजे आएंगे हम, तो वो नहीं आई। तब तक मैंने सोचा कि चलो अपना ये काम ही कर लेती हूँ, क्योंकि वैसे भी मैं फ्री थी। काम तो मेरा काफ़ी जल्दी हो जाता है, क्योंकि अभी ना मैं काफ़ी जल्दी उठ रही हूँ मॉर्निंग में, अर्ली मॉर्निंग में मैं उठ जाती हूँ और खाना वगैरह बन ही जाता है। ये ऑफिस जाते हैं ना तो बस तभी खाना बन जाता है, सिर्फ मेरे लिए चपाती रह जाती हैं। जब मैं खाती हूँ ना तब मैं अपने लिए सेक लेती हूँ। तो बस अभी मैंने जो है ना खाना वगैरह तो नहीं खाया है, चाय के साथ एक पराठा खा लिया था। ये देखिए मैडम जी क्या लेकर आई हैं, ये अपना पिटारा खोल रही हैं, खुल नहीं रहा है इतना, बहुत खजाना रख के लेकर आई है ये। अरे यार मेरे को तो पपीता अच्छा नहीं लगता,
मामा खा लेंगे।
मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है, वो चीज़ लेकर आई है ये।
आप भी आ जाइए हमारे साथ ये सब खाने के लिए, बहुत टेस्टी है। अभी अभी हम लोगों ने पेड़ से तोड़े हैं और लाए
और ये लेकर आई है अमरूद, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, खास की पेड़ के टूटे हुए। Thank you so much.
Hi
hi.
ये भैया और सानू, भैया क्यों बोलते हैं सब?
क्योंकि मैं छोटा हूँ।
नहीं तो सबके भैया हो तुम, सब पूछते हैं भैया भैया क्यों बोलते हो? हम भी भैया क्यों बोलते हैं?
क्योंकि मैं सबसे छोटा हूँ।
आदत है शुरू से, है ना?
हम्म।
क्या मुस्कान, सब लोग भैया ही भैया क्यों बोलते हैं?
पता नहीं।
वो स्टार्टिंग से ही बोल रहे हैं ना मामा आने वाले हैं ना?
नर्वस हो रहा है वो।
यहाँ पर आप देख ही सकते हैं भैया सानू मुस्कान आ चुके हैं और दीदी नहीं आई थी, यही लोग आए थे। और मुस्कान पूछ रही थी ना कि मामा आने वाले हैं क्योंकि इनके आने का टाइम हो गया था और वो बहुत ज़्यादा नर्वस रहती है उनके सामने। सारे जो भी भांजे भांजे ना बच्चे काफ़ी उनसे डरते हैं तो उनके सामने कम ही जाते हैं। ये ऐसा है कि जिस जगह मामा खड़े होंगे ना उस जगह ये लोग खड़े नहीं होंगे, इनको इतना डर रहता है उनका। और बस यहाँ पर जो अमरूद है, पपीता है, उन्हीं को मैं रख रही थी। ये पेड़ से टूटे हुए हैं, इनके यहाँ पेड़ लगा हुआ है तो ये लोग लेकर आते हैं। सच में ये बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो बस यहाँ पर मैं वही खा कर देख रही थी।
आपका मुझे नहीं मैं तो लगे इतने जामफल तो तो खाए नहीं मैंने। मीठे हैं।
तो बस मैं यहाँ पर अमरूद खा रही हूँ और बहुत मीठे अमरूद हैं क्योंकि ये पेड़ से टूटे हुए हैं ना और तुरंत के ऐसे पेड़ से टूटे हुए ही अमरूद मुझे अच्छे लगते हैं खाने में। वैसे जो नॉर्मली मार्केट में आते हैं ना वो अच्छे नहीं लगते हैं। तो बस इनको अभी मैं ऐसी बाहर ही रखे रहने दूँगी और कल मैं जाऊँगी घर अपने ससुराल। तो ये जो पपीता वगैरह है ना मैं लेकर जाऊँगी, इसीलिए तो मैंने अभी ऐसे ही रख दिया है। वैसे भी अभी काफ़ी ठंडक हो गई है। तो यहाँ पर ना अब मैं बना रही हूँ पोहा। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं हमेशा पोहा ही क्यों बनाती हूँ, तो सभी को ना मेरे हाथ का पोहा काफ़ी अच्छा लगता है, इसीलिए मैं पूछ लेती हूँ कि क्या खाना। मैंने इनसे पूछा था कि खाना खाना है या मैगी खाना है, राइस खाना है या पोहा खाना है, तो सबका एक ही आंसर था कि पोहा बना लो और साथ में मैं चाय भी बनाऊंगी। तो चाय तो सिर्फ हम तीनों पियेंगे, मैं, ये और मुस्कान, बाकी भैया सानू नहीं पीते हैं, तो इसीलिए मैं पोहा बना रही हूँ। आप लोगों को लगेगा कि जब भी आपके घर से कोई भी आता है पोहा बनाते हो तो सबकी पसंद का ध्यान रखना पड़ेगा ना, जिसको जो पसंद है वही तो हम बनाएंगे। तो सबको पोहा पसंद है तो भाई पोहा बना देती हूँ। और मेरे घर वालों के साथ साथ आप लोगों को भी मेरे हाथ के पोहा पसंद है। वो बात अलग है कि मैं आप लोगों को खिला नहीं पाती हूँ, क्योंकि जब भी मैं पोहा शेयर करती हूँ ना पोहा की रेसिपी, तो आप लोगों के इतने कमेंट आते हैं कि हमारा मन कर जाता है पोहा देखकर खाने का, आप काफ़ी टेस्टी पोहा बनाते हो। तो सोचिए घर वालों के साथ साथ आप लोग भी जब ऐसी बात बोलते हैं ना तो काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी खुशी होती है। तो बस जैसे मैं बनाती हूँ ना हमेशा उसी तरह से बना रही हूँ। मटर डाली है क्योंकि मटर आ चुकी है, मटर के पोहा तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं मुझे भी। तो बस यहाँ पर पोहा भी मैंने ऐड कर दिया, मैंने हरी मिर्च, प्याज, आलू और मटर वगैरह डाल दिया था, हल्दी पाउडर डाल दिया था और बस यहाँ पर पोहा डालकर अच्छे से चला लूँगी। और चाय भी साथ ही साथ बनने के लिए रख दी थी, तो इसमें मैं अदरक और लौंग को कूट कर डाल दूँगी, चाय पत्ती चीनी डाल दी थी, अच्छे से बॉयल हो जाएगी ना। उसके बाद मैंने यहाँ पर इसमें दूध भी ऐड कर दिया है और अब जो है ना मैंने पोहा में कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर दूँगी और इसको मैं ढककर छोड़ दूँगी पाँच मिनट के लिए ताकि इसमें स्टीम बन जाए और पोहा जो है ना बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं। तो मैं मुस्कान को भी वही बता रही थी यहाँ पर, क्योंकि वो बोल रही थी, मामी जब मैं पोहा बनाती हूँ ना तो वो सॉफ्ट नहीं होते हैं, एकदम थोड़े कड़क हो जाते हैं और मुझे ऊपर से पानी डालना पड़ता है उनको सॉफ्ट करने के लिए। तो फिर मैंने बोला कि पानी वगैरह मत डाला करो, इस तरह से ना पाँच मिनट के लिए ढककर रख दिया करो, स्टीम बन जाएगी ना, पोहा एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो फिर बोल रही थी ठीक है अब आगे से मैं इस चीज़ का ध्यान रखूँगी। मुझे जो है ना टिप्स भी मिल गई। तो मैंने बोला कि हाँ यहाँ पर बस अब जो है ना मैं इसको ढक कर रख दूँगी पाँच मिनट के लिए। पोहा बनकर तैयार हो चुके हैं। अब जो है ना मैं इनको निकाल लूँगी प्लेट में। और मुस्कान क्या बोल रही थी कि मामी मुझे बाउल में देना, ये जो यिप्पी नूडल्स के साथ बाउल आए थे ना पहले, तो वही उसने मुझे निकाल कर दे दिया है, मैं उसी में उसको दे दूँगी। और साथ ही साथ ना हम लोग बातें भी कर रहे हैं। जब भी कोई आता है ना, मैं किचन में काम करती हूँ तो साथ में किचन में ही खड़े हो जाते हैं, क्योंकि बातें भी करते रहते हैं और मैं अपना काम भी करती रहती हूँ। तो यहाँ पर मैंने बस मूंगफली के दाने ऊपर से डाल दिए हैं और नमकीन डाल दिया है। अब बस चाय को भी छान लूँगी और पोहा के साथ ना चाय बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। ये कॉम्बिनेशन सच में काफ़ी अच्छा लगता है, चाय और पोहा मेरा फेवरेट है। तो बस यहाँ पर प्लेट लग चुकी है, पोहा है, साथ में है चाय। आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ खाने के लिए और हम लोग यहाँ पर बैठकर अपना चाय और पोहा एंजॉय कर रहे हैं। ये भी आ चुके थे ऑफिस से, तो ये भी साथ में बैठे हुए हैं, ये भी खा रहे हैं। मैं जो है ना इन्हीं से बातें कर रही थी और हम लोगों ने ना आज काफ़ी मस्ती की। बस ये है कि क्लिप मैंने ज़्यादा शूट नहीं की, थोड़ा बहुत ही शूट किया है, वही आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और जब मैं भाजी वगैरह तोड़ रही थी ना तभी मुस्कान आ गई थी, तो उसने भी मेरी हेल्प करवा दी थी भाजी वगैरह तोड़वाने में। और हम लोग ना बिल्कुल भी मामी भांजी की तरह नहीं रहते हैं, चाहे ज्योति हो या मुस्कान हो, हम लोग ना बिल्कुल फ्रेंड की तरह रहते हैं। हर बात एक दूसरे से शेयर कर लेते हैं और जब मिलते हैं ना तो काफ़ी मस्ती करते हैं साथ में।
चाबी कहाँ है?
वो है, वो दे देना चार्ज, वो रखी।
लिफ्ट।
गुड्डा।
चलो बाय, आना है
चलो चलो मैं।
मंडे को आना है।
आप लोगों ने देखा ही है कि मुस्कान वगैरह जो है ना, वो लोग जा चुके हैं और अभी मैं यहाँ पर बनाने वाली हूँ सब्ज़ी मेथी आलू की। तो उससे पहले मैं यहाँ पर हरी मिर्च को फ्राई कर रही हूँ। हरी मिर्च को मैंने बीच में से कट कर लिया था, ये ज़्यादा तीखी वाली नहीं है तो इनको फ्राई करके निकाल लूँगी इसी ऑयल में। फिर जो है ना, बस इसी में मैं तड़का लगा दूँगी। ये जो हरी मिर्च है ना, फ्राई की हुई, बहुत अच्छी लगती है मेथी आलू के साथ। मेरे हस्बैंड को खासकर काफ़ी पसंद है ये फ्राई की हुई हरी मिर्च। तो बस ये अच्छे से फ्राई हो गई हैं, इनको मैं निकाल लूँगी प्लेट में। और अब इसी ऑयल में मैं डाल दूँगी कुटी हुई लहसुन की कलियाँ और अच्छे से इनको फ्राई कर लूँगी। थोड़ा सा गोल्डन कलर आ जाएगा, उसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी कटी हुई हरी मिर्च। तो हमारे यहाँ ना मेथी आलू में जो तड़का है ना, वो लहसुन से ही लगाते हैं, चाहे मायका हो या ससुराल हो, इसी तरह से बनती है। तो यहाँ पर मैंने हरी मिर्च भी ऐड कर दी थी, इसको थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। और अब इसमें मैं डाल दूँगी कटे हुए आलू। आलूओं को मैंने कट करके रख लिया था, अच्छे से वॉश करके वही ऐड कर दूँगी। और फिर मैं भाजी डालूँगी बाद में। तो मैंने भाजी को पहले एक पानी में वॉश कर लिया और फिर पानी में ही रख दिया था, मीन्स उसमें पानी ऐड कर दिया था। तो अब जो है ना हाथ से मैं भाजी को निकाल कर पानी निचोड़ कर इसमें रखती जाऊँगी और उसके बाद अच्छे से इसको मिक्स कर दूँगी। और मुस्कान मेरे लिए कुछ लेकर आई थी, एक्चुअली मुझे चाहिए था तो मैंने उससे बोल दिया था, तो बोल रही थी ठीक है मामी मैं आऊँगी ना तो मैं ले आऊँगी। आगे मैं आप लोगों को भी दिखा दूँगी कि मैंने उससे क्या मंगाया था। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है ना, अगर आज का ये ब्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। जो भी मेरे चैनल पर नए हैं सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में ही नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी ना तो आप उसे देख पाएंगे सबसे पहले। तो बस यहाँ पर मैंने नमक भी डाल दिया है, अच्छे से इसको मैं मिक्स कर दूँगी और ढककर थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेथी आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। चपाती मैं अभी नहीं सेकूँगी, आटा लगाकर रख दूँगी, जब हम लोग खाएंगे ना उसी टाइम मैं सेक लूँगी।
ये मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ जो मुस्कान से मैंने मंगाया था। तो ये है ब्लू हेवेंस का कॉम्पैक्ट पाउडर और ये है बिंदी कलरफुल वाली। तो ये तो मैंने नहीं बोला था उससे, बस बात कर रही थी, ये था कि मुझे कलरफुल बिंदी लेकर आना है, अच्छी लगती है ना मैचिंग के साथ लगा लो सिंपल बिंदी। तो उसे याद रहा होगा तो उसे मिल गई है, तो वो ये भी लेकर आई। और साइज़ देखिए बिल्कुल जो मैं लगाती हूँ ना वही साइज़ लेकर आई है। इसमें ना सारे कलर अवेलेबल हैं और सबसे अच्छी बात है कि मेरे साइज़ की है। अगर ये थोड़ी बड़ी होती ना तो मैं नहीं लगाती, क्योंकि मैं ज़्यादा बड़ी बिंदी नहीं लगाती हूँ, खासकर डेली में तो मैं छोटी बिंदी ही लगाती हूँ, साड़ी वगैरह पर चल जाती है। इसकी पैकिंग ना कुछ इस तरह से है, चलिए इसको मैं निकाल कर दिखाती हूँ।
ये इस तरह की है इसकी पैकिंग और ये एक पॉली में आया है सिंपल। ये है ब्लू हेवेंस का, ये शेड है इसका। मैंने जो है ना नेचुरल शेड मंगवाया था और ये इसके साथ एक पफ है जो कि आता ही है। ब्लू हेवेंस के प्रोडक्ट मैं ऑलरेडी यूज करती हूँ, मैं आईलाइनर काजल वगैरह यूज करती हूँ ना, तो मुझे अच्छा लगता है। ये साथ में आया है लगाने के लिए, तो यही मैंने मंगाया था उससे। वो आई थी तो फिर ले आई थी। मेरा ये था कि जब भी आए तो ले आए, क्योंकि मैंने देखा था मुझे नहीं मिला था शॉप पर, और दीदी के पास ये था ना तो मुझे अच्छा लगा था, तो फिर मैंने बोल दिया था तो वो ले आई थी। यही मुझे आप लोगों को दिखाना था।